महाभारत के दौरान जब अर्जुन ने वासुदेव श्री कृष्ण से पूछा कि प्रभु सत्य क्या है, तो श्री कृष्ण बोले कि सत्य वो है जिसे मिटाया नहीं जा सकता, सत्य वो है जिसे रोका नहीं जा सकता। तो आज टीवी इतिहास के सबसे बड़े कार्यक्रम में बात होगी उन्हीं वासुदेव श्री कृष्ण की जिनका जन्म मथुरा की पावन धरती पे हुआ और भगवान राम की जन्मस्थली अयोध्या की तरह मथुरा में भी एक विवाद दशकों से चल रहा है। हिंदू पक्ष का दावा है कि मथुरा में श्री कृष्ण की जन्मस्थली पर एक शाही ईदगाह मस्जिद है जो ढाई एकड़ में है और हिंदू पक्ष का कहना है कि मस्जिद के नीचे केशव देव मंदिर का गर्भगृह मौजूद है। इसी दावे के साथ हिंदू पक्ष कोर्ट पहुंच गया और हिंदू पक्ष की अपील पर इलाहाबाद यानी इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मथुरा की शाही ईदगाह मस्जिद के सर्वे की इजाजत दे दी, मंजूरी दे दी। इसके खिलाफ मुस्लिम पक्ष सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी मुस्लिम पक्ष को, सुप्रीम कोर्ट से भी मुस्लिम पक्ष को खाली हाथ लौटना पड़ा। लेकिन इस बीच एक और बड़ा सहयोग हुआ। प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी पहली बार मथुरा पहुंचे और यह भी पहली बार हुआ कि देश का कोई प्रधानमंत्री मथुरा में वासुदेव कृष्ण के दर्शन के लिए पहुंचा। और इसके ठीक 21 दिन बाद हाई कोर्ट ने शाही ईदगाह मस्जिद के सर्वे का आदेश दे दिया। तो बड़ा सवाल है कि क्या अयोध्या के बाद मथुरा का सत्य भी सामने आने वाला है? आज इसी मुद्दे पर होगी जनता जनार्दन के बीच सबसे बड़ी चर्चा। अयोध्या तैयार, काशी और मथुरा इस बार। स्वागत है आपका आज के एडिशन में।
अयोध्या नगरी अपना दिव्य और भव्य स्वरूप धारण करने लगी है। अब बस सबको प्रभु श्री राम के आगमन का इंतजार है। 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी। इस दौरान पाँच लोग गर्भगृह में मौजूद रहेंगे। प्राण प्रतिष्ठा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, संघ प्रमुख मोहन भागवत और ram mandir के मुख्य पुजारी सत्येंद्र दास गर्भगृह में रहेंगे।
आजकल कई लोग जो कल तक गाली देते रहे ram mandir को, राम को नकारते रहे, वो भी राम का दर्शन करना चाहते हैं।
राम नाम की महिमा ऐसी है कि अब वो लोग भी मंदिर जाने की बातें करने लगे हैं जिनके पुरखों ने कार सेवकों पर गोलियाँ चलवाई थीं। हालाँकि उसी पार्टी के कुछ नेता आज भी पुराने एजेंडे पर लगे हैं।
कि जब भगवान बुलाते हैं तभी दर्शन पाते हैं आप, बिना बुलाए कोई नहीं जाता। भगवान बुलाते हैं तो हम सब जाते हैं, और ये भी हम जानते हैं कि भगवान कब किसका बुलावा दे दे।
अयोध्या तो सज रही है, अब तो काशी और मथुरा से भी शुभ समाचारों के संकेत मिल रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों को यह बदलाव बिल्कुल हजम नहीं हो रहा है।
सभी सनातनियों की विजय है। हमारे देश में जहाँ सौ करोड़ सनातनी है, वहाँ उनके प्राण राम, कृष्ण, शिव, उन्हीं देवालयों को तोड़कर उन्हें अपमानित करने का प्रयास धूर्तों ने किया था।
कभी बाबरी मस्जिद है तो कभी बनारस की ज्ञानवापी है तो मथुरा की मस्जिद है। क्या इससे पोलराइजेशन नहीं होता है?
दो बड़ी आबादियों के बीच में टेंशन पैदा करने की कोशिश की जा रही है, दरारें पैदा करने की कोशिश की जा रही है। तीन हजार मस्जिदों के ऊपर विवाद है, कहाँ तक करेंगे?
ये तो हर तरीके से मुसलमानों को परेशान करने की कोशिश की जा रही है। तो आज मस्जिदें भी मुसलमानों की महफूज नहीं हैं। इस तरीके से और सारी मस्जिदें वो घेरना चाहते, ख़त्म करना चाहते हैं।
पूरा देश लगे खुदाई में ही लगे, पूरी धरती खुदाई कर दी, जो कुछ न कुछ तो कभी रहा ही होगा।
सवाल यह है कि जब आस्था सबका निजी विषय है तो फिर हिंदुओं की आस्था पर बार-बार प्रहार क्यों होता है?
तो आज हमारे साथ बड़े-बड़े दिग्गज जुड़ेंगे, लेकिन पहले आज की चर्चा के मुद्दे क्या हैं। पहला मुद्दा है अयोध्या सजी है, अब मथुरा की बारी है। दूसरा बड़ा मुद्दा है सर्वे से क्या निकल के आएगा सामने सच, जो कमिश्नर का सर्वे हो रहा है, कोर्ट कमिश्नर का, और बड़ा दिल दिखाएगा क्या मुस्लिम पक्ष। आज ये तीसरा बड़ा मुद्दा है। तो जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन करिए डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी का, भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं और प्रवक्ता है, जोरदार तालियों से उनका अभिनंदन है। और जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए विष्णु जैन का, वकील है हिंदू पक्ष के और आज स्टूडियोज में मौजूद हैं। मेरे साथ विवेक श्रीवास्तव हैं जो कि इंडिया अलायंस को का पक्ष रखते हैं। मेरे साथ साजिद रशीदी हैं, उनका अभिनंदन है, जोरदार तालियों से उनका अभिनंदन है। डॉक्टर शोएब जमाई है, मुस्लिम चिंतक है, उनका अभिनंदन है, तो जोरदार तालियों से उनका भी अभिनंदन करिए। और स्वागत करिए जाने माने कथावाचक देव है, वो बहुत महत्वपूर्ण है और ये महज संयोग ही कह सकते हैं कि इक्कीस दिन पहले प्रधानमंत्री मोदी जाते हैं और इक्कीस दिन बाद कोर्ट का फैसला आता है। अयोध्या तैयार है, काशी मथुरा क्या इस बार है।
मैं सीधा रुख करता हूं विवेक जी आपका, क्या आपको लगता है, 40 सेकंड देता हूं शुरुआत किया आपको, क्या आपको लगता है कि अयोध्या एक तरफ तैयार हो रही है और अब बारी मथुरा और काशी की है, आपकी तैयारी क्या है?
देखिए देखिए मैं मैं इस सर्वे को कोर्ट का ऑर्डर है तो हमें सम्मान करना पड़ेगा, लेकिन प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट एक था जो 1947 में इस देश में आया था, जिसके हिसाब से जो स्टेटस जिस पूजा के किसी भी स्थान का है, चाहे मंदिर हो, मस्जिद हो, चर्च हो, वही मेंटेन्ड होगा।
जी।
मेरे हिसाब से ये सर्वे कराना एक अनफॉर्चुनेट चीज़ है। हमें ये मानना पड़ेगा इतिहास के अंदर बहुत सी अच्छाइयाँ हैं, बहुत सी बुराइयाँ हैं, बहुत से बहुत सी गलतियाँ हैं, लेकिन अगर हम वैमनस्य की भावना लेकर के एक दूसरे के इतिहास पे लेकर के एक दूसरे को क्वेश्चन करते रहेंगे इस मुल्क के अंदर, तो हम उसी में उलझ करके रह जाएंगे और प्रोग्रेस नहीं होगी। मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री का काम, मैं पहले भी बोल चुका हूं, मंदिर बनाना मंदिर का संरक्षण नहीं है। प्रधानमंत्री का काम है हमें डेवलपमेंट देना, सभी पक्षों के लिए, सभी धर्मों के लिए, सभी जातियों के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर देना, IT देना, इंजीनियरिंग देना, मेडिकल कॉलेज देना, ये मेरे प्राइम मिनिस्टर का काम है।
जी। लेकिन एक एक लेकिन अयोध्या तैयार हुई है तो उसके साथ एयरपोर्ट भी तैयार हो रहा है, वहां तैयार हो चुका है, वहां पर टूरिज्म भी तैयार हो रहा है। काशी अगर तैयार होके खड़ी हुई है तो वहां पर लोगों को समृद्धि मिल रही है। सिर्फ धार्मिक डेवलपमेंट नहीं है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी है।
नहीं नहीं, जहां
मैं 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 रुक मैं रुक करूंगा आपका। सुधांशु त्रिवेदी, देश के प्रधानमंत्री का काम मंदिर बनाना नहीं है, विकास करना है।
प्रधानमंत्री जी ने तो यही कहा है कि हमारा काम विकास करना, पर इस देश में एक प्रधानमंत्री थे जिन्होंने कहा था कि हम तथाकथित बाबरी मस्जिद दोबारा बनवाएंगे, श्री पीवी नरसिम्हा राव। और इस देश प्रदेश में एक मुख्यमंत्री थे मुलायम सिंह यादव, जिन्होंने कहा था कि मैं बाबरी मस्जिद दोबारा तामील करवाऊंगा, और एक नहीं दर्जनों नेताओं ने कहा था। तो मुझे लगता है तब क्यों भूल जाते हैं? जबकि एक और बात है, अगर पीवी नरसिम्हा राव या मुलायम सिंह यादव कहते हैं कि मैं मस्जिद तामील कराऊंगा, तो सिर्फ धार्मिक भावनाएं भड़का नहीं रहे हैं, मुस्लिमों की धार्मिक भावनाओं को आहत कर रहे हैं, क्योंकि इस्लाम की मान्यता के अनुसार वो काफिर हैं और काफिर को मस्जिद तामील करने का हक नहीं है, इसके बावजूद कह रहे हैं।
जी।
अब दूसरी बात कहता हूं जो उन्होंने कही सही बात है, हमें इतिहास की चीजों से बाहर निकलना चाहिए। यही तो हम भी कहने की कोशिश कर रहे हैं। ये बताइए, आज आपने किसी क्रिश्चियन को देखा जो कहे कि चर्चिल ने जिसने इतना अत्याचार किया था बंगाल फेमाइन के लिए, वो हमारा था, कॉर्नवालिस हमारा था, कर्जन हमारा था, जनरल डायर हमारा था? नहीं कहता ना। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं मुसलमानों से कि निकल आओ भाई उस मानसिकता से बाहर। क्यों तुम ये मानते हो औरंगजेब हमारा था? क्या लेना देना तुम्हारा बाबर से? इस्लाम अमरे रसूल है, अमरे बादशाहत नहीं। इसीलिए जो इनकी बात है बिल्कुल सही कह रहा हूं, ये एक बहुत बड़ा मनोरोग है जो चिपका दिया गया है मुसलमानों में कि मुगल बादशाह, तुगलक, बाबर, और ये आजादी के बाद से कि वो जो कर रहे थे वो हमारा था। और यहां पे मैं एक और बात कह दूं, कृष्ण भगवान से तो मुस्लिम कवियों का ऐसा वो रहा है कि हजरत वलीउल्लाह ने यह तक बोला है कि आ, आज होली खेलूंगी मैं रसिया कह बिस्मिल्लाह।
जी। प्रेम रहा है।
उन्होंने आगे बोला, अरबी का वर्ड है, अलस्तु भी रबिकम प्रीतम बोले, सब सखियों ने घूंघट खोले और नाम नबी की रतन चढ़ी और बूंद पड़ी अल्लाह अल्लाह, आज होली खेलूंगी मैं कह बिस्मिल्लाह। जनाब कम से कम उससे जोड़ो भाई, औरंगजेब से क्यों जोड़ने लगते हो, ये मेरी समझ से बाहर है।
औरंगजेब से क्यों जोड़ने लगते हो? मैं आता हूं, मैं आता हूं आपके पास रशीदी साहब। औरंगजेब से क्यों जोड़ने लगते हैं, बाबर से क्यों जोड़ने लगते हैं? अगर रिश्ता जोड़ना ही है तो अब्दुल कलाम से जोड़िए, रिश्ता जोड़ना ही है तो बाकी किसी से जोड़िए, रिश्ता क्यों जोड़ना है ऐसे लोगों से?
देखिए, मुसलमान ने कभी रिश्ता बाबर से नहीं जोड़ा, मुसलमान का रिश्ता बाबर से इन्होंने जोड़ा। बाबर बाबर की तस्बीह ये पढ़ते हैं, हम तो कभी नाम भी नहीं लेते बाबर का, हम नहीं नाम लेते। औरंगज़ेब की तस्बीह भी यही पढ़ रहे हैं, हमने औरंगज़ेब की तस्बीह नहीं पढ़ी। एक बादशाह था, आया और चला गया। और बादशाहों का काम उस वक्त में, ये हिस्ट्री और तारीख़ में दर्ज है, पब्लिक डोमेन में मौजूद है। उन बादशाहों ने मज़हब के नाम पर कुछ नहीं किया, धर्म के नाम पर कुछ नहीं किया।
अच्छा। जी।
उन्होंने अपनी सल्तनत को बढ़ाने के लिए, अपने आप को ज़्यादा बड़ा दिखाने के लिए जो भी आक्रमण किए जहाँ भी, ये औरंगज़ेब के जो मंदिर तोड़वाने की जो सच्चाई है, आप इसको हिस्ट्री में पढ़िए। सच्चाई ये है, पहले जो बादशाह होते थे, जब भी उनके खिलाफ कहीं,
आप कह रहे हैं औरंगजेब ने कोई मंदिर नहीं तोड़वाया था।
अरे सुन तो लो सर, सुन सुन तो लो,
मैं पूछ रहा हूं आपसे, हां सुन ही रहा हूं आपको, डेढ़ मिनट सुना आपको, सवाल पूछ रहा हूं, बीच में नहीं बोला, डेढ़ मिनट बाद बोला।
बीच में बीच में मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए।
हां बताइए, औरंगजेब ने मंदिर तोड़वाया कि नहीं तोड़वाया? केशव देव मंदिर।
अरे भाई साहब सुन तो लीजिए, मेरे बीच में तो ज़रूर बोलना है आपको, मुझे पता है।
जी
जब जब बादशाहों ने अपने खिलाफ बगावत देखी, कहीं से भी देखी, वहाँ आक्रमण किया। ये सारे बादशाहों की तारीख है। राठौरों ने उनके खिलाफ बगावत की तो उनके मंदिर तोड़वाई, सिसोदियों ने उनके खिलाफ बगावत की तो उनके मंदिर तोड़वाए, जाटों ने उनके खिलाफ बगावत की तो उन्होंने, ये बादशाहों का रवैया था, मजहब के नाम पर नहीं किया उन्होंने।
जी।
लेकिन बहुत सारे मंदिर ऐसे भी हैं, सुधांशु जी इसको इंडोर्स करेंगे, कि जहां उन्होंने जागीरें दी। जंगमबाड़ी एक जगह है बनारस में, 178 हेक्टेयर जमीन दी।
मैंने जो सवाल पूछा, आप आप अपनी बात को तीन मिनट से रख रहे हैं, मैंने जो सवाल पूछा उसका भी जवाब दीजिए ना कृपया करके।
क्या
मैंने सवाल पूछा औरंगजेब ने मंदिर तोड़वाया कि नहीं तोड़वाया?
अभी मैंने क्या बोला, रामकथा सुनाई दी सारी,
अच्छा, आप भी राम कथा सुना रहे हैं।
चलिए राम कथा का जवाब हम दे देते हैं।
सारी तो रामकथा सुना दी।
इन्होंने कहा सारे बादशाह
आप पूछ रहे हैं राम
नहीं
तुड़वाते थे,
मरद थे औरत।
नहीं, मैं कह रहा तोड़ा कि केशव देव मंदिर तोड़ा कि नहीं तोड़ा?
अरे भाई साहब मैंने बोला ना कि जहां जहां बगावत हुई उन्होंने आक्रमण किए, सब बादशाहों ने किए, सब बादशाहों ने किए।
जी। तो फिर मतलब जो उस समय गलती करी थी वो गलती सुधारी जा सकती है, जो गलती जो औरंगजेब ने उस समय गलती करी थी वो गलती आप सुधारी जा सकती है।
सिर्फ औरंगजेब का नाम क्यों आता है? सन छह हिजरी को पढ़िए। अच्छा, सन छह हिजरी में सुनिए, अगर औरंगजेब ने, चलिए मैं मान लेता हूं औरंगजेब ने गलती की है, तो उसकी सजा क्या मुझे मिलेगी साजिद रशीदी को?
जी। आपको कैसे मिल रही है सजा?
मुसलमानों को आज जलाया जा रहा है, ठंडा दिखाया
जोड़ लिया ना,
कहां चला जा रहा है?
जा रहा है, चिढ़ाया जा रहा है, मुसलमानों को चिढ़ाया जा रहा है, मुसलमानों देख, अब
जोड़ लिया मुसलमानों से औरंगजेब को। अभी कह रहे थे नहीं कोई मतलब है, दिल की आरजू जुबां पे आ गई।
जी जी मैं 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 एक, एक नहीं नहीं ना इसमें चढ़ाने की बात है ना डराने की बात है, कुछ बातें फैक्चुअल है।
देखिए आगे भी में, आगे बीच में, आगे बीच में मुसलमानों को चिढ़ाया जा रहा है बाकायदा। और सुनिए सुनिए, नहीं नहीं सुनिए, अगर कोर्ट में तीस सेकंड, तीस सेकंड, अगर कोर्ट में कोई मामला सबजुडिस है, उसका अहम बिंदु ये है कि जब तक कोई आदमी कोर्ट में मुजरिम साबित नहीं हो जाता उसको मुजरिम नहीं कहा जाता।
और मैं फैक्ट फैक्ट जी तीस सेकंड।
तो जब तक कोर्ट ये फैसला न दे दे कि ये काशी है, ये जन्माष्टमी है, है?
अरे आपको मुजरिम कौन मान रहा है? मैं तो आपकी राय पूछ रहा हूं। आपको मुजरिम कौन मान रहा है? मैं आपकी राय पूछ रहा हूं।
देखो आपने आधी सुनी आधी सुनी नहीं और सवाल कर दिया।
मैंने पूरी सुनी और पूरी कही और अब पूरी कहूंगा, पूरी कहानी अब आप सुनिए, क्योंकि आपने बोला राम कथा, लेकिन मैं आपको राम कथा नहीं बताता, मैं आपको औरंगजेब औरंगजेब के जो किताब मसीर आलमगीरी में लिखा हुआ है वो बताता हूं।
मैंने ये कहा, मैंने ये कहा, सुनिए, मैंने राम कथा कहना गलत, राम कथा कह देना गलत।
एक मिनट, मैं इससे
और
किसने लिखी
पहले कहना चाहता हूं,
और सबूत है इसके, 27 जनवरी 1670 में औरंगजेब का फरमान था कि केशव देव मंदिर को तोड़ा जाए।
मासिर आलमगिरी? किसने लिखी मासिर आलमगिरी?
रमजान के महीने में, के पाक महीने में बादशाह के आदेश पर यह मंदिर तोड़ा गया था। और मेरे पास पूरी टाइमलाइन मौजूद है।
पेज नंबर 95 96 मसीरे आलमगिरी ट्रांसलेटेड बाय जदुनाथ सरकार।
सुनिए, बड़ी अजीब, बड़ी अजीब बात। अमीश, अमीश दस सेकंड, दस सेकंड, अच्छा चल दस
सुधांशु बोल रहे हैं कुछ, दस सेकंड,
अब
सेकंड दीजिएगा।
दस सेकंड।
इन्होंने कहा बादशाह जो थे जिसके खिलाफ बगावत होती थी तो उसके मंदिर तोड़वा देते थे। ये छत्रपति शिवाजी महाराज ने बीजापुर गोलकुंडा में कितनी मस्जिद तोड़वाई? राजा कृष्णदेव राय ने कितनी मस्जिद तोड़वाई? बताइए। टीपू सुल्तान ने मंदिर तोड़वाए वो बिल्कुल आता है।
सन छह हिजरी में कितने मंदिर तोड़े हिंदुओं मंदिर, हिंदू बादशाहों ने?
इसीलिए मैं पूछना चाहता हूं, ये बताइए महाराजा रणजीत सिंह ने कितनी मस्जिद तोड़वाई? साफ साफ बोलिए। एक ही मजहब के लोग तोड़वाने में विश्वास रखते थे, हम तोड़ने में विश्वास नहीं रखते थे, हम सबको जोड़ने में विश्वास रखते थे।
दस सेकंड दीजिए, दस सेकंड दीजिए,
इसीलिए सुनिए, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन, एक
और कहा जाता है कि अगर शिवाजी नहीं होती तो काशी क्या होती आज।
दस सेकंड, दस सेकंड,
जी
लाइन, मैं पूरी पंक्ति बता देता हूं जो मैं पहले भी बोल चुका हूं। अटल जी ने अपनी कविता लिखी थी, हिंदू तनमन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा परिचय। उसकी लाइन थी, होकर स्वतंत्र मैंने कब चाहा मैं कर लूं जग को गुलाम, मैंने तो सदा सिखाया है करना अपने मन को गुलाम। गोपाल राम के नामों पर कब मैंने अत्याचार किया, कब दुनिया को हिंदू करने घर घर में नरसंहार किया, कोई बतलाए काबुल में जाकर कितनी मस्जिद तोड़ी, भूभाग नहीं शत शत मानव के हृदय जीतने का निश्चय, हिंदू तनमन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा परिचय। इसलिए तुलना समाज करिए।
जी, बीस सेकंड आपका, then जी जी जी
बीस सेकंड। देखिए, आप छठी सदी को पढ़ लीजिए, छठी सदी ईस्वी जो है उसमें कितने हिंदू राजा आपको ऐसे मिल जाएंगे जब वो दूसरे हिंदू राजा पर आक्रमण करते थे तो अपनी जीत जब तक सुनिश्चित नहीं मानते थे जब तक उनके मंदिरों को और मठों को नहीं तोड़ देते थे।
जी। ठीक है।
अब बताइए, उदाहरण बताइए
हिंदुओं ने तोड़े मंदिर।
विष्णु शंकर जैन, विष्णु शंकर जैन, विष्णु शंकर जैन और उनके पूज्य पिताजी बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, बहुत बड़ा काम कर रहे हैं।
कहां लिखा है।
यह सामान्य लड़ाई नहीं है जो ये परिवार लड़ रहा है। शायद हिंदू पक्ष का भार ये जैन परिवार अपने कंधों पे लेकर लड़ रहा है। तो आपसे मेरा स्पष्ट सवाल है
और उल्लेखनीय बात यह, जैन है, ये भी माइनॉरिटी है और ये सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करने वाली माइनॉरिटी है, सबसे ज्यादा इनकम टैक्स देने वाली माइनॉरिटी है, और इनकी तरह नहीं कि साहब हमें हक चाहिए।
जी, अरे अगर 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 देश भर के जैन अपना पैसा इकट्ठा कर लें तो पाकिस्तान की जीडीपी निकल आएगी, सच तो यह है।
जबकि एक लाइन और बोल, जबकि इनकी कोई रियासत नहीं थी।
ये सच्चाई बता रहा हूं मैं, मैं कोई
ये सुल्तान आलम हुजूर नवाब,
ये बगैर तो नहीं हजम होती
जी
जूनागढ़
रोटी आपके,
जी
के नवाब, भोपाल के नवाब थे, आज कहते कुछ नहीं रह गया।
हैं?
इनसे सीखो मेरे भाई कि कैसे कंस्ट्रक्टिव आगे बढ़ा जाता है।
ओके ओके विष्णु शंकर जैन, विष्णु शंकर जैन, सच क्या है?
देखिए, सच ये है, मैं आपको एक बात कह देता हूँ, और जो बात मुझे आज यहाँ पे लगी, यहाँ पे रशीदी जी ने कहा कि जिसने जिसने बगावत की उनकी मंदिर तोड़वा दी गई। तो मैं आज आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ, ये देश में ये समाज एक लीगल बगावत शुरू कर चुका है उन सारी जगहों पे जहां जहां हमारी मंदिर तोड़ी गई है, और ये लीगल बगावत जारी रहेगी कोर्ट के माध्यम से उन सारी जगहों पे जहां पे हमारे आराध्य, हमारी आस्था के स्थल को तोड़ के वहां पे बर्बरपूर्ण तरीके से मस्जिद बनाने का काम किया गया है।
सिर्फ तोड़ा नहीं, उसकी मूर्तियां सीढ़ियों में दबवा दी।
सीढ़ियों के नीचे दबा दी कि जब वो नमाज पढ़ने जाए कुचलते हुए जाएं। अगर इस मानसिकता को कोई सपोर्ट करता है तो एक लीगल बगावत इस देश में शुरू करने का काम हम लोग कर चुके हैं और उसको अंजाम तक पहुंचाएंगे। पहली बात। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं, कृष्ण जन्मभूमि का इतिहास पढ़ लीजिए। राजा बीर सिंह बुंदेला ने 1618 में 33 लाख रुपए की कॉस्ट से उसको बनवाया था। 1670 में जैसा आपने बताया औरंगजेब ने उसको तोड़ दिया, वहां पे माई मंदिर को ध्वस्त कर दिया। 1770 में मराठा है बैटल ऑफ गोवर्धन में उस एरिया को जीता। और अमीश जी 1815 में राजा पटनीमल ने ब्रिटिश सरकार से 13.37 एकड़ जमीन ऑक्शन परचेज में खरीदी।
यस,
आपने इस देश में कोई ऐसा केस देखा है क्या जहां पे टाइटल किसी एक के पास हो और कब्जा किसी और के पास हो? Title is with the deity, title documents हमारे पास है और ढाई एकड़ में कब्जा करके बैठे ये। अगर आप इनसे पूछ लीजिए कि साहब वक्फ कब हुआ, जरा वक्फ डीड दिखा दीजिए, साहब यहाँ पे आपने आपको किसने टाइटल दिया जरा बता दीजिए, कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। और आपको एक बात और बताना चाहता हूं, ये जो टाइटल सेल डीड हुई थी, ऑक्शन परचेज हुआ था, इसके खिलाफ 10 राउंड ऑफ लिटिगेशन हुआ। 1875 में जो मुस्लिम पक्ष हार गया, 1944 में लिटिगेशन हुआ जो मुस्लिम पक्ष हार गया। बोल रहा हूं फ्रंट लाइन डिफेंस है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट।
मेरा फ्रंट लाइन डिफेंस है सर, इतने सर्वे करवाओगे देश का हाल क्या होगा? आप तो तीन से चार हजार जगह सर्वे करवाना चाहते हो पूरे देश के अंदर।
मैं जवाब दे दूं, देखिए नैरेटिव पे बात नहीं करनी चाहिए, जो केस के फैक्ट्स हैं उस पर बात करनी
क्या और जो
नहीं, तीन से चार हजार
चाहिए।
वैमनस्य फैलेगा समाज में,
जगह नहीं, अभी तो दो
ये नैरेटिव पे बात
उससे उससे
जगह की बात है।
नहीं करनी चाहिए, जो केस के फैक्ट्स हैं उस पर बात
आपकी इकोनॉमी बढ़ेगी, देश बढ़ेगा।
अच्छा
करनी चाहिए।
ये
सर्वे
सुनिए एक मिनट,
सिर्फ वैमनस्य बढ़
कराओगे
एक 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 एक
रहा है
तो सर्वे कराने में क्या दिक्कत
एक एक करके, एक
समाज में, लड़ेंगे लोग।
है? अगर सर्वे में वहां पे शेषनाग, अगर उस सर्वे में शेषनाग की आइडल नहीं
विष्णु शंकर जी,
अरे भाई सर्वे क्या 1947 के, के बाद, उस एक्ट के बाद ये गलत है सर्वे।
मिलती है, शेषनाग के चित्र नहीं मिलते हैं, तो क्या दिक्कत है? अगर उस सर्वे में लोटस के सिंबल और हिंदू देवताओं के सिंबल नहीं मिलते तो क्या दिक्कत है?
एक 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 करके हजूर,
बात हिंदू मुसलमान की नहीं है, बात प्रोग्रेसिव होने की है।
यही बोला गया था ज्ञानवापी में सर्वे क्यों कराना है, और जब सर्वे हुआ तो मस्जिद चीख चीख के बोल रही
हाँ, बात प्रोग्रेसिव होने की है।
एक एक करके,
थी कि ये हिंदू मंदिर का स्थल है। उसी तरह से जब यह सर्वे होगा तो सच्चाई सामने आएगी कि किस तरह से मंदिर को तोड़ के मस्जिद बनाई गई है।
ठीक है। मैं मैं अब मैं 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 मैं
इसीलिए सर्वे से डर रहे हैं।
मैं 10
सर्वे से इसलिए डर रहे हैं, यही फैक्ट है, यही फैक्ट है, इसलिए सर्वे से डर रहे हैं।
नहीं नहीं, शोएब जमाई, शोएब जमाई, then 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 Devki Nandan ji, then Devki Nandan ji. Shoaib Jamai, मेरा पॉइंटेड सवाल ये है, आ, मैं सबूतों की बात करता हूं और उत्तर प्रदेश का राजस्व विभाग है, उसके वहां के दस्तावेज है कि मंदिर के पक्ष आज भी, यानी श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट जो है उसके पास आज भी जमीन का मालिकाना हक उसके पास है। आप मुझे बताइए, क्या आपको लगता है कि अगर ये सत्य और तथ्य है तो इस पे भाईचारा दिखाना चाहिए?
बाबरी मस्जिद का फैसला आया था और सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि भी कोई ऐसा सबूत नहीं है कि मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई गई, लेकिन फिर भी ये चूंकि मामला इतना देखना है, इसी वजह से वो फैसला जो दिया गया है, हमने उस वक्त कहा था कि आस्था के बुनियाद पर अगर फैसले होंगे तो ये पिटारा खुलेगा। ये क्या सैंक्टिटी है? अगर प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट की सैंक्टिटी नहीं है तो ख़त्म कर दीजिए। आपकी बातों में एक फैलेसी है, मैं पूरी बात कर लूं, आपकी बातों में एक फैलेसी है।
पर अ-, पर अयोध्या, काशी और मथुरा हिंदू पक्ष का तो साल दर साल, ये सरकार आई थी नहीं आई थी उससे पहले से है, सौ साल से है, दो सौ सालों से है।
मेरा कहना है नहीं तो आप बताइए, आप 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 औरंगजेब की बात कर रहे हैं, आप औरंगजेब को बुला के यहाँ debate कर लीजिए, हम औरंगजेब के प्रवक्ता नहीं है, लेकिन संविधान तो औरंगजेब ने नहीं ने दिया, संविधान तो औरंगजेब नहीं ने दिया।
जी, औरंगजेब को बुला के debate कर लूं, कैसे आएगा औरंगजेब? लाकर दिखाइए औरंगजेब को यहां पर।
वैसे औरंगजेब नाम की रोड बदली गई थी तो कौन कौन आया था बताइए,
आप लेके आइए,
जी जी
तब
आप लेके आइए
जी
प्रवक्ता बन गए थे।
ना, नहीं नहीं सुनिए ना, औरंगजेब ने संविधान नहीं दिया और ना ही यहां से जो एक्ट बने हैं वो औरंगजेब। जब हमने इस देश में रिपब्लिक को अपनाया, जब संविधान को अपनाया, जब जब कानूनों को अपनाया तो औरंगजेब नहीं
सर्वे से क्या प्रॉब्लम है ये पूछिए ना।
जी, तो सर जी, अच्छा, तो सर्वे, सर्वे से क्या दिक्कत है?
था, तो हमने क्यों अपनाया? हमने इसलिए अपनाया कि पीसफुल कोएग्जिस्टेंस के लिए अपनाया।
एक को एग्जिस्टेंस के लिए वो कह रहे हैं कि
अब आप उस पीसफुल कोएग्जिस्टेंस को डिस्टर्ब करने के लिए कानून की सैंक्टिटी को खत्म करके अगर आप कुछ बातें मनवाना चाहते हैं तो ये तो आपकी हठधर्मिता, आप जो चाहे कर सकते हैं, लेकिन सवाल तो यही जायज रहेगा कि जिस कानून का आपको पास नहीं है तो उस कानून को पार्लियामेंट में रद्द करके फेंक दीजिए, बात खत्म।
जी जी देवकी नंदन जी, दे जी, वो कह रहे हैं कि ओके, इनका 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 एक पॉइंटेड बात है कि इसमें भाईचारा समाप्त होगा अगर ऐसा होगा।
क्यों आप यहां से मतलब आप मीठा मीठा गप गप कड़वा कड़वा तू, ये क्या बात है बताइए ना।
देवकी नंदन जी, एक second, you may
There is is there any sanctity?
आप बोल लें तब बताते हैं,
एक सेकंड, देवकी नंदन जी
Can you
सब बताता हूं,
बोलेंगे
see?
सैंक्चुरी और सैलिनिटी सब बताते हैं।
भाईचारा समाप्त होगा। देवकी नंदन जी, और आपने तो खुद एक टाइटल सूट डाला हुआ है भाई।
देखिए मेरा गला खराब है तो इसलिए कृपा करके मुझे दो मिनट सुन लें बीच में।
जी, मैं माइक आपके पास दूसरा माइक लेके आ जाता हूं मैं।
हाँ, उसका स्पीकर दे दीजिए, बढ़ा दीजिए बात।
जी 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 बोलिए बोलिए
आप सभी को एक बात बता देता हूँ, भाईचारे की बात है तो हम इनके खुदा और कुरान की कोई स्थान नहीं छीन रहे। जहाँ हमारा राम है, जहाँ हमारा कृष्ण है, जहाँ हमारे शिव हैं, उस जगह पर ये भाईचारा हमारे साथ नहीं निभाना चाहते। मथुरा में कोई भी इनका पीर पैगंबर आया हो तो बता दे हमें, अगर नहीं आया है तो हमारा कृष्ण आया है, वेद कहता है, पुराण कहता है, रामायण कहती है, हमारी गीता कहती है, और अगर ये सब कहते हैं तो इनको भाईचारा निभाने के लिए मथुरा हमको देना चाहिए।
जी, पॉइंट बहुत डायरेक्ट है। ओके ओके ओके, इस पर आप कुछ कहना चाहते हैं? बोलिए बोलिए शोएब।
मैंने यही बात कहा कि एक फैसले जो होते हैं वो कानूनी पहलू पर होते हैं और एक फैसला आस्था के बुनियाद पर। आस्था के बुनियाद पर अगर फैसले लेंगे तो सारे फैसले सारे फैसले हिंदू पक्ष में जाएँगे।
सर्वे से क्या दिक्कत है?
मैं, मैं सर्वे से दिक्कत यह है कि ये जो हमने बात उसी वक्त कही थी जब ये अयोध्या का फैसला आया था कि ये पिटारा खुलेगा, और जब लोग कह रहे थे कि अरे नहीं नहीं ये तो बात सिर्फ ये तो ये तो सिर्फ अयोध्या, आपने भी कहा था ना, आपको याद था, आप हमारे साथ debate में थे, आपने कहा था कि जमाई साहब ये सिर्फ अयोध्या तक सीमित है, इसको कर लीजिए, खुला ना, खुला ना, यानी आपकी नीयत ठीक नहीं थी।
सर्वे से दिक्कत क्या है? जी। अरे पिटारे में कुछ होगा तो निकल के आएगा, नहीं होगा तो आप जीत आप जीत जाओगे। आपको आपको नहीं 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 बिल्कुल बिल्कुल। आपको आपको शक है, आपको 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 शक है। सर, शोएब जी, आपको शोएब जी शोएब जी, शोएब शोएब जी, आपको शक है कि अगर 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 सर्वे होगा, अगर साइंटिफिक सर्वे होगा, कोर्ट कमिश्नर द्वारा सर्वे होगा, तो कोई ऐसी चीज़ बाहर आ जाएगी जिसके बाद कुछ
अयोध्या में सर्वे हुआ था।
कंस का कारागार वहीं मिलेगा, ये बोल दे रहा हूं आपके चैनल पे।
मैं मैं 10 सेकंड में जवाब दूं।
क्या क्या कह रहे हैं आप?
जब वहां पे सर्वे होगा कंस का कारागार वहीं पे मिलेगा जहां पे भगवान ने जन्म लिया था।
अमीश जी,
आज जो हमारी जन्म स्थान है उस पे आधे हिस्से पे कब्जा करके बैठे हुए हैं और इसलिए नहीं चाहते कि सच सामने आए।
अमीश जी, मैं जवाब देता हूं,
मैं एक बात पूछना चाहता हूं, इन्होंने यहाँ पे समझौते की बात की, मैं आपके चैनल के माध्यम से पूछना चाहता हूं अमीश जी, कौन थे अनंत शय्यम अयंगार और द्वारका प्रसाद मिश्रा जो चीफ मिनिस्टर थे मध्य प्रदेश के, जिन्होंने समझौता किया था,
आइए।
कोई पेपर ही नहीं था जिसमें समझौता हो गया।
जिसपे समझौता हुआ कोई पेपर नहीं था, आपने समझौता कर लिया पूरे समाज की तरफ से, और ओरिजिनल मालिक थी श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट, उसने आज तक साइन नहीं किया है।
यही वही कहता है श्री कृष्ण भूमि ट्रस्ट कि उस समय हमारे साथ धोखा करा था उस उस समय की सरकारों ने, ये कहता है वो।
अच्छा, मैं इसका जवाब दे,
और और अगर, अगर और आप तो सुप्रीम कोर्ट भी गए, एक सेकेंड
मैं एक लाइन कह दूं, हम भी कब कह रहे हैं, हम ये थोड़ी कह रहे हैं प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट का उल्लंघन सर्वे में कहां से है भाई?
मुझे 10 सेकंड सिर्फ।
अरे आपको अपना बाप बदलना हो ना बदलना हो, डीएनए टेस्ट तो करवा लो भाई, इसमें कौन सी समस्या है? इसलिए मैं कह रहा हूं सर्वे तो होने दो, तब तय होगा कि किसका कौन सा स्थान था।
तीन हजार तीन हजार ढांचों का सर्वे कराना चाहते हैं, तीन हजार ढांचों का सर्वे कराना चाहते हैं और पूरे देश में झगड़े करवाना चाहते हैं, क्योंकि डेवलपमेंट कराना ही है, वोट मांगने के लिए मथुरा चाहिए,
जी जी, एक सेकेंड, अगर मैं मैं मेरे को मेरे को इसके बाद रशीदी भाई,
अच्छा ये ये बंगाल में तैतीस साल में कितना डेवलपमेंट हुआ था?
वोट मांगने के लिए काशी चाहिए, वोट मांगने के लिए हर जगह सर्वे करवाएंगे,
और ए, ए,
ये बताइए भाई, बंगाल में कितना ग्रोथ रेट हुई थी?
क्योंकि धार्मिक भावनाओं को भड़काने के अलावा
चलो,
अच्छा अच्छा एक एक सेकेंड एक सेकेंड, आपने ये अगर सर्वे होगा तो क्या ऐसी चीज सामने आ जाएगी जिससे धार्मिक भावनाएं भड़क जाएंगे?
भारतीय जनता पार्टी का कोई एजेंडा है ही नहीं। जो मर्जी आए, जब रुक चुका है, जब सर एक प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट बना है, उसमें कहा गया कि आगे से, सुनिए आप पहले पहले बोलने दीजिए, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के हिसाब से आगे जो मंदिर है मंदिर रहेगा, मस्जिद है मस्जिद रहेगा, किसी को नहीं तोड़ सकते, किसी को नहीं बदल सकते, और जो हो गया हो गया, आगे शांति के साथ
सर्वे पे रोक नहीं है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में, सर्वे पे नहीं रोक है। हाँ,
जो हो गया हो गया।
सभी धर्मों को रहना है। तो आप बोल दीजिए कि देश के फाउंडिंग फादर्स गलत थे,
देखिए चुना, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड,
एक मिनट, ए, एक लाइन,
बौद्ध
ए, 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 जी
एक
मंदिरों को तोड़ा गया, क्या सारे बौद्ध
जी देव देवकी नंदन जी के बाद
एक जी जी देवकीनंदन जी से मैं
खड़े हो जाएं? क्या होगा इस देश का? पुष्यमित्र शुंग कौन था? कितने बौद्ध स्तूप तोड़े गए?
वो कह रहे जो हो गया वो हो, अच्छा ठीक है,
बताइए ना सुधांशु त्रिवेदी।
ए, बताइए किस किताब में लिखा है?
अब आप अब आप शांत हो, अब आप शांत हो जाइए,
ए किताब का नाम बताओ, ए किताब का नाम बताओ, पुष्यमित्र सिंह वाले किताब का नाम बताइए, बताइए ना, किताब का नाम कोट करिए।
नहीं नहीं, ए, ए, कुछ नहीं होता, आपको भी मालूम है मैं क्या कह रहा हूं। वोट, वोट चाहिए,
अब शांत।
ऐसा कुछ नहीं होता कि हम चंद कुछ भी बोल देते हैं।
वोट, वोट, वोट के लिए धर्म को बेचते हो, वोट के लिए धर्म को लाते हो, वोट के लिए राम को लाते हो।
ओहो, अच्छा ये फुरफुरा शरीफ क्या था? धर्म नहीं है वो, धार्मिक स्थल नहीं है।
फुरफुरा शरीफ को तो हमने सेकुलर बना दिया।
अरे
ए, भाई साहब, मौलाना साहब जरा गौर फरमाइएगा, ये कह रहे हैं कि सेकुलर बना दिया।
फुरफुरा शरीफ को तो हमने सेकुलर बना दिया, कम्युनिस्टों ने, कम्युनिस्टों ने बड़े बड़ों को सेकुलर बना दिया, तुम्हारे को भी सेकुलर बना देंगे एक दिन,
भाई साहब, भाई साहब सुनिए,
अरे फुरफुरा शरीफ सेकुलर है,
आप भी सेकुलर हो जाएँगे, चिंता मत करिए।
नहीं नहीं सुनिए
फुरफुरा शरीफ की का गद्दी नशीन सेकुलर है, ये नई
कम्युनिस्टों से, कम्युनिस्टों से आप थोड़ा बचिए।
सुनिए सुनिए, इनकी सेकुलरिज्म वो होता है,
परिभाषा है।
हमारे पक्ष में जो आएगा सेकुलर होना पड़ेगा,
फिर देखिए लगातार बोलने लगते हैं।
अरे अरे
ये हिंदू मुसलमान बात नहीं चलेगा, सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन चलेगा
ठीक है सर, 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 अच्छा ठीक है सर, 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 अब आप अन्याय कर रहे हैं, अब आप अन्याय कर रहे हैं।
जी,
इनका सेकुलरिज्म ये होता है कि मस्जिदों पर से गुंबद हटा दिए जाते हैं, तोप लगा के मस्जिदें उड़ा दी जाती, सब कम्युनिस्ट कंट्री में हुआ।
बिल्कुल नहीं,
आज जाके चेक कर लीजिए, चाइना में कोई ऐसी मस्जिद नहीं बची जिसके ऊपर गुंबद हो।
जी
कुछ नहीं है ऐसा।
जी ठीक है,
यह है सेकुलरिज्म। इसलिए मैं कह रहा हूं मौलाना साहब से बहुत सोच समझ के बात करिए, ये इनके साथ क्या आ रहा है।
ठीक ठीक है सुधांशु जी,
और एक और बात कह दूं, इनसे पूछिए कि 33 साल बंगाल में रहे, कितना डेवलपमेंट कर दिया। एक इंडस्ट्री बताएं जो कलकत्ता में आई, सारी की सारी इंडस्ट्री खत्म हो गई पश्चिम बंगाल से, और उसके बाद
बहुत डेवलपमेंट किया, हर गरीब को जमीन दी, लैंड रिफॉर्म्स में यूनाइटेड नेशंस तक ने तारीफ
ऐसा
डेवलपमेंट की बात करते हैं ये लोग आकर।
करी।
ऐसा डेवलपमेंट किया कि एक बार गए तो किसी ने वापस लाने की गलती दोबारा नहीं करी, लेकिन लेकिन एक बार आप गए वहां से तो आपको वहां पर उसी पार्टी ने हटाया ना जिसके साथ आप अलायंस कर रहे हो, बात तो सच है यही है ना।
तो भैया हम, हम बड़े बड़े बिजनेसमैनों की सरकार थोड़ी ना है, आप हैं बड़े बड़े बिजनेसमैनों की सरकार। नहीं नहीं नहीं, अब देखिए हम बड़े बिजनेसमैनों के पक्ष में नहीं है, हम मजदूर की सरकार बनाते हैं जी, मजदूर की ही बात करनी चाहिए।
अच्छा ठीक है, अब अब मैं अब मैं अब मैं अब एक एक सेकंड, आप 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 बिल्कुल मजदूर की बात करिए। ए, अगर मंदिर बनता है तो मजदूरों को भी काम मिलता है, ये ध्यान रखना।
हाँ, फैक्ट्री बनने से नहीं मिलेगा
ओके ओके ओके, एक सेकंड, एक सेकंड, सर सर सर, अब आप रुकिए। अब मैं आपके पास आता हूं देवकी नंदन जी। देवकी नंदन जी, एक बात कही गई कि जो हो गया वो हो गया, चौरासी के दंगे हुए तो हुए, अब मंदिर वहां पर टूट गया था तो क्यों वापस सारे मामले को खुलवाना है? अगर क्या हो गया, वासुदेव कृष्ण की मूर्तियां, राधा रानी की मूर्तियां सीढ़ियों में गड़ी है, क्या हो गया इसमें, क्या बड़ी बात क्या है इसके अंदर? आम है, लोग तो आदी हैं इसके, हिंदुस्तान तो आदी है सौ सालों से।
देखिए, भगवान श्री कृष्ण सिर्फ हिंदू ही नहीं, भारत से बाहर भी कितने लोग भगवान श्री कृष्ण को पूजते हैं और उनकी छवि जामा मस्जिद की सीढ़ियों में हो तो ये सभी सनातनियों के लिए शर्म की बात है, डूब मरने की बात। ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, जो हो गया ऐसा नहीं होता है। अगर किसी के भी माँ बाप के फोटो को सीढ़ी के नीचे कोई भी दबा दे, हो गया, अब क्या करें? नहीं निकाले, निकाले कि नहीं? आप बताइए मुझे, आप बच्चे बताइए,
निकाले जी
निकाले। दूसरी बात, संविधान में सबको समान अधिकार है, अधिकार है। आज़ादी के बाद सिर्फ सनातनियों के मंदिर सरकार के अंडर में है, हाँ या ना? किसी और के क्यों? हम, हमारे लिए अधिकार नहीं है, हमारे लिए कोई राइट नहीं है, हमारे मंदिर रख लिए गए। तो मैं आप सबसे निवेदन करूंगा, हम संविधान का प्रयोग कर रहे हैं, जो फंडामेंटल राइट है उनका प्रयोग कर रहे हैं।
जी।
नहीं।
आयो
फंडामेंटल राइट्स ब्राह्मणों के लिए, सिर्फ ब्राह्मणों के लिए है कि हम ही कंट्रोल करेंगे मंदिरों को, सरकार के पास वो फंड नहीं जाना चाहिए, हमारी जेब में जाना चाहिए।
एक एक बात, एक जी जी जी। एक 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 बात।
बताइए ना इसको। आपने इनजस्टिस की बात करी, धर्म की बात करी, दलितों की बात करिए ना।
अच्छा मौलवियों के लिए है कि नहीं? ये बताइए मस्जिदों कौन कंट्रोल करता है?
अरे रुकिए आप, पहले मैं इनसे पूछ रहा हूं, आप इनको बोलने दीजिए पहले।
बोलिए। मौलवी मुफ्ती मुकर्रम कोर्ट करते हैं कि नहीं?
आप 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 फील्डिंग मत करिए अब आप, अब आप फील्डिंग मत करिए आप ज्यादा।
बोलिए। भाइये भागिए नहीं भागिए नहीं भागिए नहीं। ये
जी जी जी
दलितों के, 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 के खिलाफ जो अन्याय हुआ, दलितों के खिलाफ जो
बताइए चर्च कौन कंट्रोल करता है? आर्च बिशप कार्डिनल करते हैं कि नहीं? बेवजह की बात करने
जी
अन्याय हुआ,
लगते हैं।
जी जी
वो जस्टिस कौन देगा?
अच्छा सुनो, एक मिनट,
अब जी जी
कौन देगा वो
एक
जी जी
जस्टिस?
टेक्निकल पॉइंट, ये चिल्लाने लगते हैं सर, एक टेक्निकल पॉइंट।
माइक माइक है, माइक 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 है आपके पास। जी जी जी
इन्होंने कहा उपासना स्थल विधेयक है ना, वर्शिप एक्ट, हिंदी में जाके चेक कर लीजिए, उपासना स्थल। उपासना शब्द दो शब्दों से मिलकर बना, उप और आसन। आसन का अर्थ होता है बैठना, उप का अर्थ होता है निकट, यानी अपने इष्ट देव के निकट बैठकर जो जो किया जाता है पूजा, वो है उपासना।
ये मिसगाइड कर रहे हैं। प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट ये नहीं है।
ये मिसगाइड नहीं कर रहे हैं। उप और आसन शब्द दिखाइए कहां है, पूछिए अच्छा उनसे।
प्लेसेस ऑफ वर्शिप है, वर्शिप एक्ट सभी धार्मिक स्थलों के लिए है।
सुन, अरे भाई सुनिए,
ये रशीदी साहब से सवाल पूछा जा रहा है।
कि क्या इस्लाम में मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाना परमिटेड है क्या?
जी ओके,
बिल्कुल नहीं,
बस exactly
बस बात
बिल्कुल नहीं।
that's the point,
लेकिन सुनिए
खत्म हो गई, बात खत्म,
that's the point कि अगर
सुनिए
बात खत्म।
मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाना
सुनिए, मेरी पूरी बात सुनिए, पूरी बात सुनिए,
एक रशीदी साहब बोलेंगे इसके बाद।
परमिटेड नहीं है तो यहाँ पे अगर आपने मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई है तो उसको रेस्टोर कैसे नहीं कर सकते?
मेरी पूरी बात सुनिए। अरे भाई साहब जवाब दे देना, सुनिए ना वकील साहब सुनिए।
और एक minute, places of worship act 1991 की यहाँ पे बात हुई, मैं ये पूछना चाहता हूं
ये ले, आपने सवाल किया, जवाब दे रहे हैं आप, बोलने दो यार
एक तीस सेकंड, तीस तीस तीस
प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट
मुझे भी,
आपके पास आ रहा हूं मैं।
1991 में जो शब्द यूज्ड है वो है धार्मिक स्वरूप।
वो बीच में बोल रहे हैं।
मतलब अगर अपनी बात को उदाहरण से समझाना चाहूं, अगर कोई मस्जिद में जाके पूजा कर ले तो मस्जिद का धार्मिक स्वरूप नहीं बदल जाएगा, और अगर कोई मंदिर में आके नमाज पढ़ ले तो मंदिर का धार्मिक स्वरूप नहीं बदलेगा।
मेरी बात पूरी नहीं हुई। अब सुनिए, अब सुनिए, सुनिए भाई साहब सुनिए, भाई साहब सुनिए, सुनिए,
धार्मिक स्वरूप तय करने की स्वतंत्रता देता है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट।
अब अब जवाब जवाब इस इनकी बात का।
सुनिए। इन्होंने देखिए, इन्होंने एक झूठ बोला था बाबरी मस्जिद के लिए कि साहब मंदिर तोड़ के मस्जिद बनी, और वो सैकड़ों साल तक चला, सैकड़ों साल तक।
जी
लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने, यार बोलने दो भाई, मैं आपके बीच में नहीं बोलता, फिर आपको चिल्ला के उठोगे, आप चिल्ला के उठोगे, फिर आप कहोगे ऐसा मत करो, चुप रहिए
आज तक कह रहे हैं मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई थी 1958 में, 1528 में बाबर ने वहां पे मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई थी और एएसआई ने रिपोर्ट दी थी कि वहां मंदिर तोड़ के
विष्णु विष्णु,
भाई साहब, चुप रहिए, बोलने दो किसी को।
मस्जिद बनाई गई।
अच्छा ठीक है,
समझ गए? ये एकदम क्लियर है।
सुनिए,
और आप सुप्रीम
तीस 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 सेकंड
लेकिन अरे सुन लो भाई, ये देखो कोर्ट करिएगा सुप्रीम कोर्ट का।
कोर्ट को गलत कोट कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का मैं इनसे पूछना चाहता हूं, 2020 1 एससीसी पेज 1 ram mandir का जजमेंट
मैं माइक लेकर आऊं आपके पास।
मैंने दुम पे पैर रख दिया तो चिल्ला गए, दुम पे पैर रख दिया चिल्ला गए।
पढ़ा है, कौन सा पैराग्राफ बता रहे हैं जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि मंदिर तोड़ के? सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वहां पे नीचे जो अवशेष मिले वो नॉन इस्लामिक थे। ये सुप्रीम कोर्ट ने होल्ड किया है।
ओके अच्छा, के के मोहम्मद, के के मोहम्मद ने जो कि एएसआई का सर्वे था, एक सेकंड, के के मोहम्मद ने जो डिटेल्स निकाली बाहर, यानी जो साक्ष्य निकल के आए, एक सेकंड एक सेकंड, उन साक्ष्यों में क्या आया था?
आप अपने हिसाब से सुप्रीम कोर्ट को मिसकोट नहीं कर सकते। चौदह कसौटी के पिलर मिले थे।
तो इसका मतलब तो मंदिर टूटा ही था ना वहां पर।
मुझे बोलने दोगे?
जी आपको बोलने दूंगा, अब मैं डबल माइक लेके आ रहा हूं इसीलिए आपके पास।
देखिए के के मोहम्मद का मामला इलाहाबाद हाई कोर्ट का है, उसके बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आया।
अरे है तो अयोध्या का।
सुप्रीम, सुन लो ना मेरे भाई, बीच में मत बोलो यार।
जी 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 जी
सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामला आया तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको इंडोर्स नहीं किया, इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को नहीं माना।
क्या बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं?
एक सेकंड, आप ये तीस सेकंड बोले फिर आप बोलिएगा।
अगर इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले, सुनिए, अगर इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को माना जाता तो सुप्रीम कोर्ट को यह कहने की आवश्यकता नहीं थी।
कोर्ट ने क्या कहा?
सुनिए, उन्होंने कहा कि मैं 142 जो मेरा विशेष अधिकार है उस पर मैं फैसला दे रहा हूं कि जगह रामलला को दे रहा हूं।
मैं जवाब देना चाहता हूं, मैं जवाब देना चाहता हूं।
मैं आपको मौका दूँगा।
नहीं तो नहीं तो कोर्ट ने कहा कि बाबरी मस्जिद गलत तोड़ी गई, उन्नीस सौ उनचास में मूर्तियां गलत रखी गई, मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बना, जो लोग इसमें शामिल थे उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। ये चार बिंदु तो मुख्य रूप से हैं उसमें फैसले में।
और सुप्रीम कोर्ट ने
अच्छा, लेकिन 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 लेकिन
आस्था की बुनियाद पर हुआ ही नहीं फैसला।
अच्छा, इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इनका केस क्यों डिसमिस कर दिया,
लेकिन लेकिन लेकिन
विशेष अधिकार को इस्तेमाल किया।
ये पूछिए। इतना
अरे भाई साहब मिस
अब
सब लिखने के
कोड
आप अब आपने
बाद सुप्रीम
ना करो, मिस
बोला, अब आपने बोला, अब
कोर्ट ने,
कोड ना करो बिला वजह।
आपने बोला,
मैं एक बात पूछ रहा हूं
आप मिसकोट
ओके विष्णु जी, अब
इनसे जरा पूछिए,
करते हो वकील होकर,
आपने बोला, आपने बोला, मैंने आपको भरपूर मौका दिया,
एक मिनट सर, एक मिनट, मैं एक बात पूछ रहा हूं, एक
मिसकोट करते हो बिला वजह का खाम।
इनको
बात पूछ रहा हूं, एक
नहीं,
तीस सेकंड दीजिए।
मिनट, ये पूछ लीजिए, इनसे पूछ लीजिए,
मैं बोलने नहीं दूंगा इनको, ये मेरे बीच में बोल रहे थे बार बार,
नहीं, मैंने रोका था उनको।
सुप्रीम कोर्ट ने सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड का केस क्यों डिसमिस किया?
मिसकोट करते हैं ये लोग, ये जानबूझ के मिसकोट करते हैं।
और आपको पता है सुप्रीम कोर्ट ने सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को पांच एकड़ ऑल्टरनेट लैंड क्यों दी?
आप इनसे पूछिए, ये जैनी है, इनसे पूछिए कौन सा मंदिर आपका है, पूछिए आप।
क्या बोला आपने?
ये कहते हैं आस्था, ये कहते हैं आस्था, आस्था, आस्था की बात करते हैं।
क्या आपने बोला ये जैनी है? क्या बोला आपने? क्या बोला? क्या बोला?
अरे जैनियों की कब से आस्था हो गई मंदिरों में,
दोबारा बोलिए, दोबारा बोलिए, क्या क्या
हमारी आस्था है, हम
बताइए,
जैनियों की आस्था नहीं
हम
बताइए।
होगी मंदिरों में।
सुनिए,
ए भैया क्या बोल रहे
भगवान राम के मंदिर में कब से आस्था हो गई?
अगर जाके रणकपुर का रणकपुर का जैन मंदिर देख लीजिए, रणकपुर के जैन मंदिर
भगवान राम के मंदिर में कब से आस्था हो गई जैनियों की?
नहीं, क्या बोला आपने?
में भैरव भैरवी की पूजा होती है।
दोबारा बोलिए, एक सेकंड, एक सेकंड।
जैनियों की भगवान राम के मंदिर में कब से, उनके तो मंदिर अलग हैं,
रणकपुर के जैन मंदिर को भी औरंगजेब ने तोड़ा था। भैरव भैरवी की पूजा होती है
कह रहे
उनके उनके
जैन मंदिरों में,
कह रहे जैनियों
अरे
और जैन
की,
अरे अरे कमाल की बात है,
हिंदू धर्म का अभिन्न अंग है,
एक सेकंड,
कमाल की बात है।
जैन हिंदू धर्म का अभिन्न अंग है।
वो कह रहे उनका सवाल है, एक सेकंड, उनका सवाल है कि आपने बोला, इन्होंने बोला
<laughs> सिर्फ प्रिविलेज, सिर्फ प्रिविलेज लेने के लिए, सिर्फ अपने आप को उसमें लाने
इनसे ये
जैनियों की भगवान राम में
के लिए।
इनसे ये पूछिए, भगवान राम से आस्था कैसी हो गई?
आस्था कैसे हो गई?
हिंदू धर्म भैया इनको पूछिए, इन्होंने
भगवान ऋषभ देव, भगवान राम के
तो भाई साहब आपके मंदिर अलग क्यों हैं?
इन्होंने इन्होंने पढ़ा ही नहीं इतिहास। नेमीनाथ भगवान भगवान कृष्ण के कजन ब्रदर थे।
आपके मंदिर अलग क्यों हैं?
भगवान कृष्ण ने नेमीनाथ भगवान की स्वयं मूर्ति बनाई है।
अरे आपके अंदर
इन्हें जैन धर्म के बारे में पता नहीं है।
इनके मंदिर अलग क्यों हैं भाई?
रणकपुर का जैन मंदिर जाके देख ले, जब भैरव भैरवी की पूजा होती है, शिवलिंग की पूजा होती है।
नहीं नहीं, आप पूछिए जैनियों के मंदिर अलग क्यों हैं?
जैन धर्म हिंदू धर्म का अभिन्न अंग है, हम अलग नहीं है और ये अलग करने का काम कर रहे हैं।
आपने ये
आप मिसकोट नहीं कर सकते
इतनी कह रहा हूं।
आपने ये जैन धर्म वाली बात क्यों बोली?
जैन धर्म को।
मैंने ये
आपने
एक सेकंड, एक सेकंड,
कहा,
ये कैसे कहा कि जैनी कैसे हो गए?
आपने जैन धर्म वाली बात क्यों बोली?
आपने जैन धर्म के बारे में कैसे बात की?
मैंने ये कहा, अरे ये चुप होंगे तभी तो बोलूंगा यार।
अब एक एक, एक सेकंड, मैं पूछ रहा हूं, पूछ रहा हूं।
तो पूछ लीजिए ना, हाँ पूछिए इनसे,
अरे अरे चुप तो रहिए भाई
विष्णु जी शांत,
आपने जैन धर्म के बारे
साहब,
विष्णु जी मेरा निवेदन मानिए,
में कैसे बोला कि
ये लीजिए,
विष्णु जी मेरा निवेदन स्वीकार करिए।
जैन धर्म अंग नहीं है, हिंदू धर्म का अभिन्न अंग नहीं है,
विष्णु जी मेरा,
आप चुप करा दीजिए इनको,
कैसे बोला आपने?
अच्छा आप आपने पॉइंट रखा, नहीं असली बात नहीं, नहीं नहीं, आपने जैन धर्म वाली बात क्यों बोली?
आप इनको चुप करा दीजिए, इनको पता है अब इनको असली बात मिलेगी, ये चुप नहीं होंगे अब, इनको असली बात मिलेगी अब।
जैन धर्म वाली बात क्यों बोली?
मैं मैं इसलिए बोल रहा हूं, मैं इसलिए बोल रहा हूं, जैनियों के, जैन धर्म के लोगों के मंदिर अलग।
नेमिनाथ भगवान कौन थे बताइए?
मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि इनकी आस्था राम जी के मंदिर में कब से जाग गई, कृष्ण जी के आस्था उसमें कब से जाग गई, इसलिए पूछ
कोई अलग नहीं है, नहीं, आपको इतिहास ही नहीं पता, मैं यही तो बात बोल रहा हूं।
एक सेकंड, तीस सेकंड दीजिए।
रहा हूं। ये सिर्फ प्रिविलेज लेने के लिए, ये सिर्फ अपने आप को हिंदुओं में हीरो दिखाकर पैसा कमाने के लिए सब नहीं, बिल्कुल नहीं।
ये गलत, ये नहीं, ये आप, आपके पास
एक बात कहना
आप इनसे पूछिए,
सुधांशु,
चाहता हूं अमीश जी,
आप इनसे पूछिए
सुधांशु, let Sudhanshu reply.
अमीश जी, अमीश जी मुझे बोलने
एक देवकी,
2014 से पहले कितने
दीजिए, अमीश
एक देवकी नंदन जी बोलना चाह
केस थे इनके पास?
जी मुझे, इन्होंने क्या बोला, हिंदुओं को पैसा कमाने के लिए पूरे इंडिया में चैलेंज कर रहा हूं, कोई आदमी बताए जिसने मुझे पैसा दिया उस काम के लिए, गारंटी के साथ कहता हूं, कोई आदमी मेरे को बताए किसने पैसा दिया ये काम करने के लिए, एक रुपए किसी आदमी से नहीं लिया, ये चैलेंज है मेरा।
रहे हैं। विष्णु जी
अच्छा सुनिए, बाबरी मस्जिद का केस पैसे के दम पे लड़ा गया है, क्योंकि कांग्रेस के नेताओं ने कहा था वकील के रूप में उनका क्लाइंट जो पैसा देगा उसके साथ खड़े होंगे।
और दूसरी बात कहना कहता हूं, और मैं एक बात और,
ये उनका ऑन रिकॉर्ड बयान है कपिल सिब्बल वगैरह का।
और सर यहाँ पे कोई पैसे पे बिकने वाले लोग नहीं बैठे हुए हैं,
ओके,
अरे इसके अलावा
जैन साहब, जैन साहब
अरे ठीक है, ठीक है,
कुछ है ही नहीं,
सुनिए,
आपके पास कुछ नहीं है तो आप क्यों बैठे हैं?
एक देखिए, मैं आपको एक,
बेकार की बात कर रहे हैं, चुप रहिए।
आप चुप रहिए।
जातियात।
आप चुप रहिए, आप मेरे धर्म के ऊपर और मेरे प्रोफेशन के ऊपर ऐसे कमेंट नहीं कर सकते।
आप भी टिप्पणी मत करिए ना, धर्म पे मत टिप्पणी।
नहीं नहीं, ये पर्सनल टिप्पणी थी।
आप पैसे के बारे में कमेंट कर सकते, डिफेमेटरी बात आप नहीं कर
नहीं, ये पर्सनल टिप्पणी थी।
आप बोलते जा रहे हैं, बोलते जा रहे हैं यार, क्या नहीं बोलूँगा मैं।
सकते। आप कैसे कह सकते मैंने पैसे लिए? आपने कैसे कहा किससे पैसे लिए?
आप बोलते जा रहे हैं, बोलते जा रहे हैं आप।
आप बताइए किससे पैसे लिए?
आप चुप होने को तैयार नहीं।
नहीं, ये ये आप अपने शब्द वापस लीजिए।
आप बताइए किससे पैसे लिए? बताइए आपने किससे पैसे
2014 से पहले
देखिए,
लिए?
2014 से पहले कितने केस थे आपके पास?
आप बताइए किससे पैसे लिए?
अच्छा ठीक है, ठीक है, एक सेकंड में
2014 से पहले कितने केस
नहीं, मैं क्यों बताऊं?
उनके
मैं आपको अपनी प्रोफेशनल हिस्ट्री
थे आपके पास? कितने केस थे आपके
नहीं नहीं,
देने के लिए यहाँ बैठा हूं।
पास 2014 से पहले?
आप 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 इस पे इस पे इस पे indulge मत करिए।
How can you, how can you talk about my
2014 से
नहीं नहीं नहीं, आप
profession
पहले कितने केस थे आपके
अपनी सीट पे
and about my income?
pass?
बैठिए, अपनी सीट पे बैठिए।
नहीं बताइए आप,
Who are you?
एक second, एक,
Who are you?
आप केस समरी दीजिए
आप कौन हैं?
अरे मैं
मुझे, कितने केस थे आपके पास?
आप कौन है बता सकते हैं पैसे लिए?
मानता हूं आपको, आपको मुझे
बकवास करते हैं,
आपके पास
पता है,
हम जानते नहीं आपको, हम आपको जानते नहीं,
कोई तथ्य नहीं है, कोई फैक्ट नहीं, हम आपको नहीं जानते।
आप, आपको देखिए, आप,
बिला वजह की बातें करते हैं यार, हम जानते नहीं।
आप फालतू के यहाँ पे लांछन लगा रहे, झूठ बातें कर रहे,
2014 से पहले एक भी केस नहीं था आपके पास।
अच्छा एक बात बताइए,
बिना कोई फैक्ट फिगर के,
जब से आपने
अच्छा
बिना कोई
मंदिरों के केस लड़े, जब
आप एक सेकंड, मैं, मैं,
फैक्ट और फिगर
से केस आए आपके
मैं
के आप
पास,
आपने उनका,
बातें कर रहे हैं।
उससे पहले एक भी केस नहीं था आपके पास।
आपने एक सेकंड, आपने
कौन
आपके पास,
एक
जानता था आपको आप वकील है?
अरे भाई मेरे पास केस था
सेकंड, शांत होइए, गलत बोल रहे हैं आप।
बिला
नहीं था वो
नहीं, एक
वजह की बातें कर रहे हैं।
आपका मतलब नहीं है।
सेकंड विष्णु जी,
ये 2014 पहले इनको कौन बुलाता था टीवी पे?
Who are you to decide?
सच बात बुरी लगती है, सच बात बुरी लगती है।
ये जब से आगे खड़े हो गए स्वयंभू मौलाना बन के। बताइए दस, दस साल पहले का दिखाइए कोई वीडियो जब आपको कोई बुलाता हो।
और यही मौलाना थे, यही मौलाना थे जिन्होंने कहा था ram mandir तोड़ देंगे।
अब एक बात और कहता हूं,
ओके विष्णु जी, मैं, मैं माफी, मैं माफी माँगता हूं आपसे, आप पे पर्सनल अटैक हुआ।
अटैक आप पे भी होगा सर।
आप, आप अपने कर्म को कर रहे हैं जो आपका धर्म सिखाता है, तो आप अपने कर्म को कर रहे हैं जो आपका धर्म सिखाता है। देवकी नंदन जी, आप सबसे वरिष्ठ हैं यहां पर, मैं जानना चाहता हूं आपसे,
देखिए, श्रीमद् भागवत कथा के अनुसार ऋषभदेव भगवान 24 अवतारों में से एक हैं और ऋषभदेव भगवान ने ही जैन धर्म प्रारंभ किया है। और मैं सभी सनातनियों से एक बात कहूँगा, हरिशंकर जैन और विष्णु जैन का हम सब सनातनियों को ऋणी होना चाहिए, जिन्होंने ये सनातन के लिए लड़ाई लड़ी है। और ram mandir के बाद मथुरा में मंदिर बनेगा। कृष्ण जन्मभूमि हमारी थी, हमारी है, हमारी रहेगी संविधान के अनुसार।
जब योगी आदित्यनाथ के सामने एक गीत गाया गया, अयोध्या बना दी है, काशी भी बनाएंगे, मथुरा बनाएंगे, तो उन्होंने क्या कहा था? पहले वो गीत सुनिए और फिर योगी आदित्यनाथ का रिएक्शन सुनिए।
अयोध्या भी सजा दी है, काशी भी सजा दी है, अयोध्या भी सजा दी है, काशी भी सजा दी है। घनश्याम कृपा कर दो, घनश्याम कृपा कर दो, मथुरा भी सजाएंगे। घनश्याम कृपा कर दो, मथुरा भी सजाएंगे।
मथुरा का जब जिक्र आया, चाहे आप हो चाहे बीजेपी के अन्य नेता हो, आप कह रहे हैं कि हमने काशी भी बना दी है, अयोध्या भी बना दी है, अब हम मथुरा भी बनाएंगे, अब हम मथुरा भी बनाएंगे, तो वो कहते हैं कि ये पोलराइजेशन करने की तैयारी।
क्यों नहीं बनाएंगे? क्यों नहीं बनाएंगे? जिसमें दम होगा वही बनाएगा, जिसमें दम होगा वही मथुरा को ही बनाएगा। और हम में दम है, हमने अयोध्या में जन भावनाओं के अनुरूप भगवान राम का भव्य मंदिर बना दिया।
जी शोएब जमई, देखिए उत्तर प्रदेश सूबे के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी, वो कहते हैं कि जिसमें दम होगा वो बनाएगा और और साक्ष्य होंगे तो कोर्ट आदेश भी देगा। तो साक्ष्यों की अगर जांच होगी तो भारत के संविधान पे तो आपको भरोसा है ही, मुझे पूरे पूर्ण विश्वास है कि आपको भरोसा होगा। तो जब सर्वे हो जाएगा, अगर विष्णु शंकर जैन की दलील हल्की निकलेगी, उस दलील में दम नहीं निकलेगा तो मुस्लिम पक्ष जीत जाएगा। अगर मुस्लिम पक्ष की दलील में दम नहीं निकलेगा तो हिंदू पक्ष जीत जाएगा। यानी कुल मिलाकर जीतेगा तो भारत का संविधान ही।
ये फैलेसी आप देख रहे हैं कि हम बनाएंगे, कोर्ट का इसमें कोई रोल नहीं होगा, कोर्ट क्या करता है नहीं करता है, ये फैलेसी है कि क्या इन्फ्लुएंस करते हैं लोअर कोर्ट को।
मैं ये चाहता हूँ मुसलमानों को, मुसलमान की जो संस्था है उनको ये बड़ा दिल दिखाते हुए तीनों जो है हमारे मंदिर जो है बनाने की पूरी जो है हमें बड़ा दिल दिखाते हुए परमिशन दी जाए।
मतलब इसमें इसमें देवकी नंदन जी आपने भी कई बार अपील करी है कि भाईचारा दिखाना चाहिए, क्या कहना चाहते हैं? क्या आपको लगता है बड़ा दिल दिखाना चाहिए?
देखिए, इनसे बात की जाती है बड़े दिल की, इनका बड़ा दिल होता नहीं है। अभी इन्होंने योगी के ऊपर कुछ कहा, योगी जी के ऊपर। अयोध्या कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। मथुरा कहाँ है?
उत्तर प्रदेश में।
उत्तर प्रदेश में। काशी कहाँ है?
उत्तर प्रदेश में।
योगी जी कहाँ है?
उत्तर प्रदेश में।
तो वहाँ बनाने की जिम्मेदारी किसकी है?
थोड़े अच्छा ठीक,
बीजेपी ने बनाई नहीं ना बनाई, वो तो ट्रस्ट ने बनाई, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया।
देखिए देखिए,
अरे तो पूछते क्यों थे इनसे कि रामलला आएंगे, मंदिर यही बनाएंगे, तिथि कब बताएंगे?
आप क्यों क्रेडिट लेने आ रहे हैं? आप क्यों क्रेडिट लेने आ रहे हैं?
इनसे क्यों पूछते थे कब बनाओगे मंदिर, कब बनाओगे?
अरे आपसे क्यों पूछेंगे?
गलत तो आप ही पूछते थे फिर जी।
उन याचिकाकर्ताओं से पूछा गया, आपसे नहीं पूछा गया।
पूरा देश, पूरा विपक्ष, कांग्रेस पार्टी साल दर साल सवाल पूछती रही।
बीजेपी को उसमें पक्षकार भी नहीं है, बीजेपी को उसमें पक्षकार भी नहीं है।
सुधांशु त्रिवेदी हमारे स्टूडियो में आते थे, हमारे स्टूडियो की लोकेशन बदल गई है, पहले जहां था कांग्रेस के किस नेता ने सवाल नहीं पूछा?
नहीं नहीं, मेरे को बताइए, बीजेपी को उसमें पक्षकार भी नहीं है।
कांग्रेस के हर नेता ने, हर मौलवी साहब ने सवाल पूछा कि बीजेपी रामलला हम आएंगे, मंदिर वही बनाएंगे, लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। लेकिन जब ये आज 22 जनवरी 2024 की तारीख बता रहे हैं तो पूछ रहे हैं कि तुमने क्या किया?
जब उत्तरायण सूर्य, ये तो कहते कौन सी तिथि, जब ram mandir का शिलान्यास हुआ था तो ये लोग आके मुहूर्त मर्मज्ञ बन गए थे, कहने लगे तो मुहूर्त नहीं ठीक है।
मेडिकल साइंसेस छोड़ दीजिए, बच्चों को इंजीनियर बनाना छोड़ दीजिए। हम तो कोई मुहूर्त मानते ही नहीं है, आप मुहूर्त मानिए।
याद करिए अगस्त 2020 में अपनी सुविधा के अनुसार ऐसा बदलते हैं जिसकी कोई हद नहीं है।
हम सबकी आस्था का सम्मान करते हैं अमीश जी, देखिए एक बस एक आस्था का सबका सम्मान होना चाहिए, आप बिल्कुल करिए, लेकिन सवाल यह है कि क्या सैंक्टिटी कानून की रहेगी या नहीं रहेगी, ये ये आस्था के बुनियाद पर फैसले होंगे बस।
अच्छा, एक इंटरेस्टिंग ये है जी जी नहीं नहीं देखिए देखिए देखिए, ये जो ये जो ये जो ये जो ये जो तिथियों का सम्मान है ये ऐसे ही नहीं है, ऐसे ही नहीं है कि जब उत्तरायण लगेगा तो रामलला विराजमान होंगे, ये ऐसे ही नहीं है, ये विधि का विधान है, ये विधि का विधान था।
पता नहीं सारी साइंस की अमीश भाई, सारी साइंस की प्रगति तो वहां की दुनिया पाश्चात्य देश कर गई।
जब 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 कार सेवकों पर गोली चली थी, जो पार्टी 400 सीटों पर थी वो आज 40 सीटों पर है।
एक मिनट अमीश, अमीश,
ये विधि का विधान है, ये रामलला का विधान है
अमीश,
सर वो यादवों
जी।
अमीश
की पार्टी है,
और जो पार्टी
सुनिए
हमारी पार्टी नहीं है।
2 सीटों पर थी वो आज 300 पे आ गई।
एक मिनट, एक लाइन।
अब इसे सहयोग कहिए या कुछ और कहिए।
अमीश, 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 भगवान राम मर्यादा के देवता थे। जब वो जागृत हुए तो उन्होंने सिर्फ मर्यादा स्थापित की। भगवान शंकर संहार के देवता हैं, तो जब काशी विश्वनाथ जागृत होंगे तो तमाम प्रतिगामी शक्तियों का संहार होगा। और भगवान कृष्ण लीला पुरुषोत्तम हैं, उनकी जब लीला आएगी तो सब देखते रह जाएंगे कि भारत कहां से कहां पहुंचेगा।
जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आखिर फाइनल वर्ड देवकीनंदन जी।
ram mandir राम के स्टाइल में बना है, कृष्ण मंदिर कृष्ण के स्टाइल में बनेगा।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। मेरे साथ इस समय बेहद एक्सक्लूसिव बातचीत करने के लिए मौजूद है केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी। सिंधिया जी, आपका अभिनंदन है news18 पर। मेरा पहला सवाल है, पहले श्री राम पुष्पक विमान से अयोध्या लौटे थे और अब साढ़े तीन सौ करोड़ की लागत से बने अयोध्या एयरपोर्ट का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी कुछ दिनों बाद करने जा रहे हैं, कितना महत्वपूर्ण है?
मुझे पूर्ण विश्वास है कि जो भी यात्री अयोध्या आएंगे, जो प्रधानमंत्री जी की सोच और विचारधारा थी कि एक विमानतल एक पहला परिचय होता है उस शहर का, तो हमें भारत की संस्कृति, भारत की प्रभुता, भारत की इतिहास का एक झलक उस हर एक एयरपोर्ट में दिखना चाहिए, चाहे वो अयोध्या हो, चाहे वो पुणे हो, चाहे वो ग्वालियर हो, चाहे वो कोल्हापुर हो, चाहे वो जबलपुर हो।
जी। जी। जी
और यही हमारी कोशिश पिछले ढाई वर्षों से हुई है और मुझे विश्वास है कि देश की जनता इस प्रधानमंत्री जी के इस संकल्प को देखकर जरूर अवश्य प्रसन्न और पूर्ण रूप से प्रफुल्लित होगी।
जी, लेकिन अयोध्या एयरपोर्ट का नाम क्या होगा? श्री राम के नाम पर होगा, वाल्मीकि जी के नाम पर होगा, किसके नाम पर होगा? इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे सिंधिया जी?
एयरपोर्ट का नाम आ, का निर्णय प्रधानमंत्री जी और कैबिनेट के द्वारा किया जाएगा। जब वो निर्णय लिया जाएगा तब आपको सूचित किया जाएगा।
जी, यानी आप अभी उसका खुलासा नहीं करना चाहते। एज यूजुअल जो बीजेपी का का स्टाइल रहता है, इस सरकार का स्टाइल रहता है, सरप्राइज ही आएगा वो भी। चलिए, एक और सरप्राइज ये है कि एक तरफ तो अयोध्या में प्रभु राम का भव्य और दिव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है और प्राण प्रतिष्ठा करी जाएगी, लेकिन समाजवादी पार्टी के नेता हैं, महासचिव हैं स्वामी प्रसाद मौर्य, वो कह रहे हैं हिंदू धर्म धोखा है, और एक उनके सांसद है वो कहते हैं ये तो गम का दिन होगा 22 जनवरी का।
देखिए, जिन लोगों को भारत की आध्यात्मिक शक्ति, भारत की धार्मिक शक्ति, भारत की 10 से पंद्रह हजार साल पुरानी इतिहास और संस्कृति और धर्म के प्रति निष्ठा न हो, उनके बारे में हम जितना कम कहें ज्यादा अच्छा होगा।
लेकिन ऐसा हो गया है कि न्योता जिसको मिला वो जाने को तैयार नहीं है, जिसको नहीं मिला वो कह रहा है हमें न्योता नहीं मिला। और कहा जा रहा है कि बीजेपी ने इसको अपना एक इवेंट बना लिया है। बीजेपी ram mandir का पूरा क्रेडिट लेने का प्रयास कर रही है, जबकि ram mandir तो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को के बाद बन रहा है। सीताराम येचुरी को न्योता मिला, लेकिन सीताराम जी ram mandir के जो प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है उस पर जाना नहीं चाहते।
जिनके नाम में ही राम हो
जी,
वही स्वयं न जाना चाहें तो इससे बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति क्या होगी? अमीश, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, न बुलाया तो हमको क्यों नहीं बुलाया, बुलाया तो हम नहीं जाएंगे। तो देश की जनता इन सभी को सबक सिखाएगी, आप चिंता न करें।
कांग्रेस के एनआरआई हैं जिनका नाम है सैम पित्रोदा, आ, उनका कहना है कि पूरा देश ram mandir पर अटक गया है, प्रधानमंत्री मोदी ज्यादा समय अपना मंदिरों में बिता रहे हैं पॉलिटिकल फायदा लेने के लिए, और वो इसको देखकर बहुत परेशान है। उनका बयान आया है, लेटेस्ट है ये।
वो तो परेश कांग्रेस के लोग कांग्रेस के लोग तो परेशान होंगे ही, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो अटूट विश्वास भारत की धार्मिक शक्ति में है, भारत की आध्यात्मिक शक्ति में है, और दूसरे तरफ
जी।
धार्मिक पर्यटक हैं जो केवल चुनाव के समय में एक मंदिर से दूसरे मंदिर में मन्नत मांगने पहुंच जाते हैं।
जी,
तो भगवान भी जानते हैं कि कौन सच्चा श्रद्धालु है और कौन नकली है, और भगवान अपना आशीर्वाद भी केवल सच्चे श्रद्धालु को देते हैं।
कि आप कह रहे हैं कि आशीर्वाद जो है वो सच्चे श्रद्धालु को देते हैं। अभी आपको तीन राज्यों में बड़ा आशीर्वाद मिला है, मध्य प्रदेश जहां जो आपका गृह प्रदेश है, छत्तीसगढ़ और राजस्थान, एक बड़ा आशीर्वाद मिला है। लेकिन उस उस चुनावी नतीजे के बाद राहुल गांधी ने तय किया है कि वो 14 जनवरी से मणिपुर टू मुंबई के आ, से एक भारत न्याय यात्रा निकालेंगे। आप क्या कहना चाहते हैं? वो कहते हैं ये सामाजिक यात्रा है, ये इंसाफ दिलाने वाली यात्रा है, और कांग्रेस कहती है कि ये यात्रा मोदी को उखाड़ फेंकेगी।
देखिए, जो लोग भारत जोड़ो यात्रा निकालने निकले थे
जी।
और कहते थे कि मोहब्बत की दुकान है, पर उनके मोहब्बत की दुकान में केवल नफरत का सामान था और जनता ने उनको जवाब दे दिया।
क्योंकि आ, आ, भाषा की बात हुई तो राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री के ऊपर एक टिप्पणी करी थी चुनावों के दौरान, और जब world cup match Bharat final का हार गया था, बहुत अच्छा खेली भारतीय क्रिकेट टीम, क्रिकेट के आप बहुत स्ट्रांग बिलीवर हैं, जो शब्द बोला था मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहता। क्या आपको लगता है कि भाषा की मर्यादा समाप्त हो चुकी है?
देखिए, कांग्रेस की भाषा की मर्यादा तो बहुत पहले ही समाप्त हो गई थी।
और मैंने सदैव कहा है कि जिस भाषा की मर्यादा की समाप्ति कांग्रेस ने की है, कांग्रेस की समाप्ति भी जनता ने तय कर ली है।
प्रियंका गांधी ने आप पर भी एक बहुत पर्सनल टिप्पणी करी थी और आप उस पर क्या कहना चाहते हैं? उन्होंने बहुत सारे एडजेक्टिव्स का इस्तेमाल किया था जिसको मैं रिपीट नहीं करना चाहता।
मैंने मैं, मैं मैंने तो बहुत पहले कह दिया था अमीश जी कि जनता उनको अपना कद का एहसास करवा देगी और नतीजे ने उनको अपना कद का भी एहसास करा दिया।
क्या आपको लगता है कि पॉलिटिक्स जो है वो इंडिया अलायंस की जो पॉलिटिक्स है वो मोदी विरोध और बीजेपी के विरोध में है, लेकिन अब खबरें आ रही हैं कि नीतीश कुमार की पार्टी में कुछ गड़बड़ चल रही है, नीतीश कुमार पाला बदल सकते हैं, कुछ कहना चाहते हैं इसके ऊपर आप?
देखिए, I dot N dot D dot I dot A dot की गठजोड़ जनता विरोधी है और जो जनता विरोधी है ये गठबंधन, घमंडिया गठबंधन, इसको भी जवाब मिलेगा अप्रैल के माह में।
ji. इस समय करोड़ों दर्शक आपको लाइव देख रहे हैं, उपराष्ट्रपति की जो मिमिक्री की गई उस विषय पर आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, जो संवैधानिक पोस्ट पर जो व्यक्ति बैठे हैं उनका अगर एक सांसद और दूसरे सांसद उसका फिल्मिंग करें और हंसी उड़ाए तो ये तो लोकतंत्र को कुचलने के समान है। सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और अनकंडीशनल अपॉलोजी होनी चाहिए सभी के तरफ से।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए आज के इस दिन पर, और आपको नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं।